हलो फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत स्वागत है आज की रेसीपी ये हरे टमाटर की भूजी टमाटर की चटनी तो हम अधिकतर बनाते हैं पर आज हम हरे टमाटर की भूजी बनाएंगे जो की खाने में बहुत ही मज़ेदार होती है इसके लिए हमने ये हरे टमाटर लिये हैं, दो प्याज लिये हैं और तीन हरी मिर्चे हैं अब सबसे पहले हम टमाटर को कद्दुकस करेंगे, इसके लिए हम बिल्कुल हरे टमाटर लेंगे इस तरह से कद्दुकस करके तयार कर लेंगे अब कड़ाई में थोड़ा सा तेल डालेंगे, तेल जब गरम हो जाएगा तब हम इसमें जीरा डालेंगे, लसन, हरी मिर्च, और प्याज, सभी को कुछ देर भुन लेंगे टामाटर और प्याज सफ्ट हो गए, अब आब इसमें मसाले डालेंगे, धनिया पाउडर, लाल मिर्च, अलदी, नमक, मसालो को एक से दो मिनट भुन लेंगे फिर इसमें कद्दुकस करे हुए टमाटर डाल देंगे और इसे मसाले में मिक्स कर लेंगे अब इसे कुछ देर के लिए ढग देंगे टमाटर सोफ्ट हो गए हैं टमाटर की भूजी बनकर तैयार है तो फ्रैंट्स आप भी एक बार इस तरह से हरे टमाटर की भूजी बनाएए खाये और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको ये recipe कैसी लगी तो मिलते हैं friends next video में